नई दिल्ली की पंजाबी गरलब हुमिका चावला की सुपर हिट मूवी तेरे नाम तो सभी को याद ही होगी हो भी क्यों ना मूवी में बॉलिवोड की दबंग खान कहे जाने वाले सल्मान खान जो थे और इस मूवी में सल्मान खान का हेर कट भी आज तक पॉपुलर है बॉलिवोड की दबंग सल्मान खान की फिल्म तेरे नाम को रिलीज हुए 14 साल पूरे हो गए फिल्म 15 अगस्त 2003 को रिलीज हुई थी वैसे तो भूमिका बॉलिवुट से पहले साउथ की फिल्म युगा कोडू से साल 2000 में ही अपने करियर की शुरुआत कर चुकी थी लेकिन उन्हें पहचान तेरे नाम से मिली इस मूवी में भूमिका की अदाकारी ने सभी का दिल जीत लिया था लेकिन क्या आप जानते हैं भूमिका ने असल जिंदगी में कितना लंबा अफियर निभाया है नहीं जानते तो आज हम बताते हैं भूमिका की लव लाइफ के बारे में अगर बात करें तो उनका लव अफेयर चार साल तक चला अरे रुकिये अफेर चार साल तक चला इसका मतलब ये नहीं कि चार साल बाद उनका ब्रेक अप हो गया बलकि उन्होंने जिस से प्यार किया उसी से चार साल बाद शादी कर ली जी हम भुमिका ने अपने बई अफ्रेंड योगा टीचर भारत ठाकुर से 21 अक्टूबर 2007 में नासे के गुरदवारे में शादी कर ली थी अब भारत और भूमिका का बेटा भी है बताया जाता है कि भूमिका योगा टीचर भारत ठाकुर के पास योगा क्लास के लिए जाती थी और वहीं दोनों में प्यार हो गया पहले दोनों ने चार साल तक एक दूसरे को डेट किया और उसके बाद शादी कर ली नई दिल्ली के पंजाबी परिवार में गुडिया का जनमी 20 अगस्त 1978 को हुआ था भूमिका चावला का नाम ही गुडिया है जो उन्होंने फिल्मों में आने के बाद बदल लिया था भूमिका के करियर में बॉक्स आफिस पर सुपर हिट फिल्म तेरे नाम तो है ही साथ ही उन्होंने 50 से ज़्यादा फिल्मे की हैं जिसमें हिंदी कंणर मल्यालम भोजपुरी पंजाबी तमिल और तेलगू भाशा की फिल्में शामिल हैं साथ ही इन्हें 2001 में तेलगू फिल्म खुशी के लिए फिल्म फियर बेस्ट तेलगू एक ट्रेस और 2004 में फिल्म तेरे नाम के लिए जीसे ने अवार्ड से समानत भी किया गया